हेलो फर्स क्लास, वेलकम टो लेंड ख्लासिस, प्रजेंटेड बाइम पब्लिक स्कूल, फर्स क्लास, आज आपको टर्ण है हिंदी, तो निकालिए अपनी आयांश हिंदी पार्ट शाला, जो आपकी बुक का नाम है, ठीक है बच्चों, और हिंदी में आज हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं, आज हम पढ़ेंगे उकी मात्रा, ठीक है बच्चों, तो ओपन कीजे अपनी बुक्स में, पेज नमबर 21, और आज हमारा जो चैप्टर है वो 7 है, और आज हम पढ़ेंगे बड़े उकी मात्रा, ठीक है, तो ये कुछ चितर दिये गए हैं, इसमें हम देख किस से क्या बन रहा है, तो ये क्या है, दूद, दै बड़े उकी मात्रा, धै दूद, फिर है मैं बड़े उकी मात्रा, लै, इ, मूली, जूला, सूरज, खजूर, तरबूज, ठीक है, तो जैसे कि दूर, जूस, रूप, पूनम, चूर, सूख, कूद, कबूतर, खून, भू जूटन, बबूल, जूट, धूल, सूज, काजू, इसी तरह से, बड़े उकी मात्रा के कुछ, ये जो दी गई है, मैं ये पढ़ लेते हैं, जैसे कि नूतन, छत पर्च, उचलकूद, कर रही है, जब भूख लगी, तो दूद, पी कर खजूर, खाएं, दूद, की बनी, प बाजार जाकर काजू लाया, उनकी सूरत फूल सी लगती है, ठीक है, आप इसको एक बर गाल लेते हैं, छूना कभी बिजली के अतार भूका मत रह कर, अहार दूर दूर तक हरी हरी धूप, चलना इस पर जब डल जाए, धूप, तो बचो, ये आपको exercise सेंट कर दी जाएग अब हम इसके साथ एक चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है बचो, तो बचो, page number 53 निकालेंगे, और 17 चैप्टर है, और चैप्टर का नाम है बहाने बाजे टिंकी, ये एक चित्र कता है, तो चलिए हम इसको एक बर पढ़ लेते हैं, ठीक है, टिंकी, उठो देखो, सूरज उग गया, तुम भी उठो, मा, सूरज छिपा भी तो जल्दी था, इसलिए जल्दी उग गया, पर मैं तो देर से सोई थी, इसलिए देर से ही उठोंगी, जल्दी उठो, मैं तुम्हें बढ़िया नाष्टा कराऊंगी, मा, आलू के पराठे बनाना, तुम्हें हरी सबजी खानी चाहिए, ये सेहत के लिए अच्छी होती है, पर मा, यदि सब हरी सबजी खात लेते, लेंगे तो धर्टी पर हरी आली कहां रह जाएगी, तो मा कहती है टिंकी से, हे भगवान, कैसी लड़की है, बाते बना-बना कर मन-मर्दी करना चाहती है, हरी आली खतम नहीं होगी, हम सब नए-नए पोधे उगाते रहेंगे, खैर, तुम यह मटर की सबजी खाओ, और टमाटर का सूप भी पियो, लगता है, अब कोई बहाना नहीं चलेगा, ठीक है माँ, माँ पर शाम को तो चाउमिन मिलेगी ना, फिर माँ बोलती है, टिंकी से, नहीं, उनसे पेट दर्ध होगा, शाम को तुम्हें बदाम वाली सूजी की खीर मिलेगी, दूद से तुम्हें विटामिन और बदाम से शक्ति मिलेगी, फिर टिंकी बोलती है मां से, लगता है, मा की बात मानने में ही बहलाई है, कक्षा में ननकू भी कल चाओमिन खाने से पेट डड़ होने की बात कर रहा था तो बच्चो यह है आपने दिखो इसमें यह चैप्टर पढ़ा है इसको एक बर आप खुद से भी पढ़ना ठीक है और इसकी जो आपको एक्सरसाइज है वह आपको सेंड कर दी जाएगी बच्चो ठीक है तो मिलते हैं नेक्स ग्लास में नेक्स वीडियो के साथ थैंक यू